स्विमा सॉलेशन चप्टर 29 एलेक्ट्रिक फिल्ड और पोटेंशल क्वेशन नमबर 40 रोड फ लेंथ एल है इसको बेंड किया सेमिसर्कल में ठीक है सेमिसर्कल बेंड किया और यह अपना सेंटर और यहां पर जो लेंथ है वो कितना का पायार क्योंकि सेमिसर्कल का चर्कंफ्राइब होता है और यहां र्सिक्वल क्या होगा है ल्गाज्व यहां अगर मैं यहां पिरे में सेंटर से सेम डिस्टेंस के उपर एक छोटा सा पोर्शन पॉस्टर करता हूं कित्रा डी-एक्स लेंध का और चार्ज अपन बोलते थे दीक्यों डीक्य के उपर अपने को total force find करना है तो यहाँ पर आपन बहुत सकते हैं यह जो d theta form कर रहा है यह जो चोटा सा portion है वो center पर d theta form कर रहा है तो d theta कितना होगा theta is equal to r k upon radius r कितना है dx और radius कितना r यानि dx is equal to r d theta ओके अब आपने को center के उपर net force find करना है due to this semicircle okay तो देखो इस dx के वज़े से force यहाँ पर होगा कितना बोलते हैं आपन आपन सोरी force नहीं अपने electric field find करना है तो इस center के उपर field इस तरफ होगा charge positive है d q charge positive है तो electric field away from charge होगा तो कितना होगा d e लिख देते हैं और यहाँ से भी देखेंगे तो charge कितर इस तरफ आगा कितना field कितना होगा d e okay जितना angle यह portion बना रहे है उतना angle यह बना है क्योंकि same distance के उपर है यहाँ जो ठीटा है वही ठीटा यहाँ पर है तो इस जो हमने field find किया उसके दो component आएंगे एक component इधर आएगा यह भी ठीटा होगा यह भी ठीटा होगा तो यह d e cos theta और इसका भी इधर component आएगा d e cos theta और इसका component इधर d e sin theta और यह होगा d e sin theta तो देखो यह हमने semi circle का भी half किया यह quarter किया और उसका जो एक portion considered गया उसकी वैज़े से हमने field देखा है जिस यह दोनों इक्वल एंट पोजिट है इन दोनों के विज़े से नेट कितना आ रहा है नेट इलेक्ट्रिक फिल्ड आ रहा है आपका कितना तू डी इ कोस्थिटा राइट अब यह चो डी इए हम लिख रहे है वो छोटा सा पोजिटन है किसका सेमी सरकल का पी हाफ यानि क्वा इन दोनेट इलेक्ट्रिक फिल्ड आ जाए द्यू टू रिंग ओके तो इसको इंटिगेट कर देते हैं आपन तो यहां पर देखो इंटिगेट करेंगे सबस्ब्लेट डी इको क्या लिख सकते है फिल्ड को अपन दिख सकते है टू के डीक्यू अपन आर स्क्वाइर इसकते है डीक्यू यानि अपने पास यह क्या है डीक्यू अपने रिलेशन नहीं बनाया तो देखो चार्ज का जो डिस्ट्रिबिशन है चार्ज का यूनिफॉर्म डिस्ट्रिबिशन है यानि डीक्यू बाई डीक्स जो डेंसिटी है लेनियर चार्ड डेंसिटी वही होग replace कर सकते है के q dx by l यह r square और यह cos theta अब dx को क्या लिख सकते है r d theta dx को लिख सकते है अपन 2k q r d theta cos theta upon l r square right r r cancel out a k r बचेगा तो यह हो जाएगा और k को में लिख देता हम 1 upon 4 pi epsilon 0 तो यह जाएगा 2 q cos theta dq upon sorry d theta d theta upon l r और k को उपन 1 upon 4 pi epsilon 0 लिख दे 1 upon 4 pi epsilon 0 तो यह 2 to 4 cancel होगा और l को उपन क्या लिख सकते है l को लिख सकते है sorry r को लिख सकते है l by pi लिख सकते हूँ तो यह लिखता हूँ मैं q cos theta d theta upon l ko r को लिखेंगे l r by pi और 4 को लिखेंगे 2 pi epsilon 0 तो pi pi cancel out तो यह क्या जाएगा नेट अपने पास आजाएगा q cos theta d theta upon l sorry l सही है यह r नहीं आना चाहिए r की जगा अपन l by pi लिख चुके r की जगा क्या लिखता है l by pi तो यह पाई आया तो यह जाएगा l square 2 2 2 बचेगा 2 l square epsilon 0 यह अपना d e नेट आ रहे है ठीक है अब इसको इंटिगेट करता है 0 2 e net और यहां पर इसको इंटिगेट करें कि इसको cos theta d theta को कहां से कहां तक 0 2 यह एंगल यहां से यहां तक एंगल कितना बन रहा है यहां से एंगल देखो पाई बन रहा है सेम यहां से यहां देगें कि तो भी एंगल केतना इंगल बन रहा है पाइबाइब 2 तो इसको टो क्यों इंतिगेट कहा है जीरो टुपाइबं करेंगे तो Q सेमाइब क्यों नnymi्च वितनि को तो Production करेंगे specific मृ मिवा चुंदल एंट या कया कि अरो 2L square epsilon not 1-0 यह आंसर आ जाएगा नेट फिल्ड कितना आ जाएगा q by 2L square epsilon not और फिल्ड का डारेक्शन क्या होगा यह डारेक्शन होगा यह फिल्ड का डारेक्शन होगा कितना फिल्ड होगा magnitude q by 2L square epsilon not